Hello everyone, welcome back to Anamika Market Vlogs I hope you all are doing well तो आज हमार गए हैं इंदरलोक Market का Part 3 आपको शो करने Part 3 हो गया है, Part 2 आपने देख लिए होंगे, मतलब जो 1st Part था, 2nd Part था आज का जो Part है, वो Metro साइट जो Market लगती है उसके रिकार्डिंग है, बहुत सस्ता और बहुत ही अच्छा अच्छा कलेक्शन दिखाया है फाब्रिक्स हों, टॉप्स हों, स्लीपर्स हों, बैक्स हों, बहुत कुछ दिखाया है जिनमें की बहुत सारे आइटम आपको 150, 20, 30 रुपे की रेंज में भी मैंने दिखाया है लाइव लोकेशन आपको वीडियो में दिखा दी जाएंगी विंटर कलेक्शन आज की वीडियो में बहुत अच्छे से कवर किया गया है तो आप लोगों को आज में बहुत यह अच्छा करेक्शन दिखाने वाली हूँ इंदलोक मार्केट का आप लोग अगर इंदलोक मार्केट के बारे में और भी जादा जानकारी जानना चाहते है तो वीडियो के एंड में थोड़ी सी जानकारी भी आप लोगों के साथ शेयर कर दी है और वीडियो के एंड में आज आपको बहुत ही प्यारी सब्प्राइज कहलो या कुछ भी कहलो आपके साथ शेयर किया है तो जरूर देखके जाना वीडियो को end तक और बहुत छोटी सी प्यारी सी वीडियो है क्योंकि मेट्रो साइट जो मार्केट लगती है यहने बहुत छोटे में दिखाया चलिए शुरू करते हैं अगर आप सारी मार्केट्स की ट्रेंडिंग और बेस्ट वीडियो दिखना चाते हैं तो चैनल को सब्स्क्राइब करें सबसे पहले मैंने एक्जिट किया गेट नंबर 5 से इंद्रलोग मार्केट के मतलब इंद्रलोग मेट्रो स्टेशन के और जैसे आप गेट नंबर 5 से एक्जिट करेंगे सबसे सामने ही आपको जो है मार्केट दिखनी शुरू हो जाएगी और यह जो है नीचे नॉर्मल पट्री वाली थड़ी वाली मार्केट लगती है गेट नंबर 5 है और कभी कभी कमीटी वाले जो है आखे सुबा में इनको परिशान करते है लेकिन 11-12 बज़े से मेट्रो वाली जो मार्केट है वो लगनी अच्छे से स्टार्ट हो जाती है तो यहां हूँ मैं और यह है मेरे पीछे मेट्रो का गेट नंबर 5 और यहां है मेरे पीछे मार्केट तो चलिए जादा देरी न करते वे आज का प्यारा प्यारा कलेक्शन दिखा देती हूँ लाइव लोकेशन को ध्यान से देखना सो लेट्स को और देखते हैं बढ़िया बढ़िया कलेक्शन यहां पर सबसे पहले भईया दे रहे थे 2500 रुपे में यह दो स्टॉल्स काफी अच्छे अच्छे स्टॉल्स भईया के पास यहां पर मिल रहे थे ब्लू कलर में थे वाइट कलर में थे देखो इतने सारे स्टॉल्स भईया दे रहे थे यहां पर सिरफ आपको पढ़ेंगे यह 20 रुपे मीटर में दे रहे थे यह वाला कपड़ा काफी अच्छा होने वाला था यह फैपरिक इसी के आगे एक और मुझे शॉप दिखी यहा काफी अच्छी लग रहे थे यहां से भी खरीदारी कर रही थी पचास पचास रुपे में गरम कुर्टे के आपको यह मिल जाएंगे पीसे इसमें आप कुर्ता बना सकते हो एक वह भी गरम वाला तो देख सकते हो आंटी के हाथ में आपने देख लिया होगा इनी के जस्ट आगे में मुझे एक और शॉप मिली जहां पर तीस रुपे मीटर में मिल रहा था प्योर का फाबरिक और मुझे काफी जादा पसंद आया यह देख सकते हो बहुत जादा प्योर था कपड़े की क्वालिटी जो थी वह बहुत जादा अच्छी थी जैसे कि मैंने आपको प् उसी के बाद यहां पे यह फैबरिक वाली भाईया जो मैंने आपको लास्ट टाइम भी दिखाया थे थास्जे मार्केट में कवर करके 120 रुपे मीटर में इंदिलोक मैट्रो स्टेशन के बिलकुल इस तरफ जब आपाएंगे तो यह भाईया आपको यहीं पर मिल जाएंग 120 रुपे मीटर में यह वाली फैबरिक मिल जाएंगे आपको एंब्रोइड में डिजाइनर वाले मिल जाएंगे जो कि मुझे काफी ज़ादा पसंद आया और यह ब्लू कलर मुझे बहुत पसंद आया और नेक्स टाइम मैं भी से अपने एक ब्लाउस के लिए जरूर लेके आपको यहां पर देखने को मिल जाएगा चादरे मिल रही थी आपको 200 रुपे की चादर है डबल बैड की इसमें चार पिलो कवर निकलेंगे भाहिया कह रहे थे देख सकते हो काफी अच्छे डिजाइन है यही अंकल है बहुत टाइम से अंकल यहां पर लगा रहे है और मै आप गoup परशाल कर सकते हूं विंटर कलेक्शन आज की वीडियो मनें दब के दिखाया है वीमेंस और मेंस दोनों के लिए बहुत अच्छा स्टाफ दिखाया 822 रुपे में यह भी सेल कर यहां परी libras आपको दिखाया है और आप लोगों को इनका कलेक्शन काफी जादा भी पसंद आया है देख सकते हो साड़े तीन सु रुपे की रेंज में आपको मिल जाएंगे काफी अच्छी आइटम जो कि आपको काफी जादा पसंद आएंगे और यह देखो वाइट कलर ब्लू कलर और ब्लैक कलर में भी एक दू सूट थे जो कि मुझे बहुत जादे प्यारे लगे थे और छोले बटूरे के बिल्कुल सामने अंकल की शॉप है यह रही अंकल यह वाला सूट देखो मैंने आपको एक दुकान पे साड़े 600 का दिखाया था लेकिन यहां पे 350 का मिल रहा था तो ओवर कोच थे और भी बहुत सारी चीज़े थी जैकेट्स बगरा भी थी इसमें अंकल ने लगा रखा था और अंकल उस समय अपनी बीडी पी रहे थे शायद फिर उन्होंने वह चोड़के और मुझे टॉप दिखाना शुरू किया देखो मैं आपसे जूट क्यों ही दिरे दिरे आ रहे थे इस तरफ भी चोले बटूरे वाली से तीन-चार दुकान छोड़के मिल जाएंगे साड़े 300 रुपे में मिल जाएंगे ये जैकेट का कलेक्शन शो करते वे भाईया और इनके पास ये जैंस का कलेक्शन है मतलब की मैंस का कलेक्शन है और बहुत ही प्लय आइटमन भहिये की पास थे देख सकते हो इनमें काफी सारे कलर के ट्रेख सूच वगरा आपको देखने को मिलेंगे साथी साथिसाथ कंडिया मिल जाएंगे मुझे गोल्डन वाला बहुत जादा पसंद आया देख सकते हो किता ज्यादा क्योटी सा लग तो देख सकत मुझे काफी पसंद आई मुझे थोड़ा सा मतलब टाइडाई में वाइप कर रहा था मुझे बहुत पसंद आया यह देख सकते हो और यहां पर अच्छे टॉप्स लगा रहे थे भाईया ने इन्हें के बराबर में थी यह ब्लाउज वाले भाईया यह यह दे रहे हैं और मा अच्छे नजर आ रहे होंगे यह ब्लाउज यह ब्लाउज वाला मेरा फेवरेट था दो सुरुपे इसका प्राइस बेशक था लेकिन यह मुझे बहुत जादा पसंद आया और भाईया की शॉप यहां पर है मैंने आपको लाइव लोकेशन दिखा दी है और इसके अलावा भाईया ने एक दो ब्लाउज मुझे शो करें जैसे कि यह रेड वन यह काफी ज़दा प्यारा था ब्लैक का ही यह शेड था एक रेड एक ब्लू कलर का ब्लाउज था यह भी मुझे बहुत जाद समझ में आया मनला मुझे बहुत पसंद आया यह भी 200 का था इसकी जो प्रामा वेलवेट के और टॉप मिल जाएंगे इनी के आगे 100,000 रुपे में बच्चों की जैकेट मिल रहे थी जिनकी क्वालिटी काफी अची थी आपको काफी पसंद आएगी बच्चों के लिए बहुत प्यारी प्यारी स्वेट शेट थी इस पे बहुत क्यूट क्यूट बड़ो के भी जैकेट भईये के पास अविलेबल थी साइड में लगा रहे थी और यहां पर देख सकते हो यह एक शॉप थी जहां पर विंटर कलेक्शन मिल रहा था धाइसो के दो में आपको ऐसी आइटम दिख रहे थे जैसे मैं आपको स्टैंड पे लगे दिखाए और उन्होंने ही आखे मुझे यह वाले कलेक्शन दिखाए थे डाइसो के दो का इनका प्राइस था देख सकते हो बहुत अच्छी अच्छी आइटम थे इसमें जैंस के भी थे और विमेंस के भी थे दोनों के मिल जाएंगे मिक्स की आइटम थे और इस टाइप की शोर्च इनके पास सबसे अचे !! यह बहुत सारी की मतलब देखें उस टाइप कि जूल्री पोन थे ऐना मी करते हैं और में नहीं घ्रियेंग कर लेंग ऑनर देख लीह को 40-50 ब्रुपए 80-50 प्रुपए तक 걸로 अरामा चबाऊध से सबस्क्राइपने मिलग इनमें आपको 100-200 वाले भी देखने को मिलेंगे जो हैवी होते हैं या जिन जिन में चार पीसिस होते हैं वो भी आपको 200 रुपे तक देखने को मिल जाएंगे आइटम भाया का ओवरॉल काफी अच्छा होता है और भाया के पास बहुत कम रेंज से लेके और हैवी रेंज तक कपीसे अब पसंदी 500 वाला कर रहे हो 50 वाला नहीं कर रहे हैं तो आपको खुद बारगेनिंग करानी है तो इसमें आप मुझे गलत मठ ठहराया करो 50 रुपे से लेके 500-200 रुपे तक की रिंग्स इसमें रखी है और आप इसमें से रिंग्स भी खरीज सकते हैं पर्चेस कर सकते हैं और यह देखिए यह वाले कड़े मिल जाएंगे आपको यह वाले मुझे बहुत बसंद आए तो मैंने सूचा ले लूँ तो मैंने फाइनली आप बताओ लिय नहीं लेकर आ रही है इस बार तो शायद नहीं लाइन थी लेकिन मुझे रेंज बताना मस्त है कि हाँ यह लेकर आती है यह नहीं लेकर आती और यह जो बैग आप मेरे हाथ में देख रहे हैं आपको 350 में मिल जाएगा 350 450 और 550 रुपीज में भी शायद देख दो बैक्स थे इन लोगों को क्या है जब से वीडियो बननी शुरु हो यह लोगों ने वीडियो बनाना शुरू किया यूटूब पर खाले चोर्पिंग 500 को बताएंगी और कोई नॉर्मल सी दीदी आके पूछे तो उनको 200 का बताएंगी तो ऐसा हो रहा है मार्केट में तो थोड़ा सा समझ के लेना समान 500 रुपे में आपको मिल जाएगी यहां पर चपलो की सेल बूट भी था उसमें और चपल भी थी 50-50 रुपे में इस ट्रैप के कड़े देखने को मिल जाएंगे काफी अच्छी क्वालिटी की कड़े यहां पर मौजूद थे साथ ही में देख सकते हो इस ट्रैप के पजामी ज क्वेटर के नीचे पहन सकते हो क्योंकि अभी थंडियां आ रही है और थंडियों में हमें चाहिए रहता है कि हम अंदल में कुछ इसा इनल जैसा पहन ले और उपर से थोड़ा सा मादब लाइक हाफ शर्ट या फिर कोट टाइप डाले तो वह जादा अच्छा वाइप करत है तो एकजिट के लिए भी सेम ही रूट है जहां से आप आते हैं बाकाइदा आय नो कि आपके बैक्स भरे होंगे तो एकसी लेटर की सुविधा एविलेबल है इंदलोग मेट्रो नंबर गेट नंबर पांच पे और जो दूसरा गेट है उस पे लिफ्ट एविलेबल है य आपको मैंने बाय बाय किया और एक हर्ट शो किया तो यहां से जाके अब अपना टोकोन लेकर निकल लेना कुछ जानकारी दे देती हूं नियरस मेट्रो स्टेशन कई बार बता दिया है इंदलोग मेट्रो स्टेशन है जो मार्केट का टाइमिंग है सुबह 9 बज़े से ले कुछ लोगों को लह गयो है कोई कार बार को देख कर आपके करने हैं कि क्यों कि लोगों को देखके रेड़ जादा बोलते हैं कुछ लोगों को देख के कम बोलते हैं तो इस चीज का जो भी मतलब इस चीज से जो भी आपको रंजिश करनी है जो भी इसका जो सुझाव है या फिर जो भी इसका कंड्यूजन है वो यही है कि हम लोगों को थोड़ा सोस समझ के चलना है अब एक चीज और मैं आपको दिखा पूरे हो जाएंगे उम्मीद करूंगे आप लोगों ने आज की वीडियो काफी पसंद की होगी और पहले में सोस्ती थी कि मेरे साथ कोई नहीं है लेकिन आज मुझे यकिन हो गया है कि भगवान के साथ साथ 20,000 लोग भी मेरे साथ हैं तो मैं और मेहनत करूंगी और अच्छ आज तक मुझे इतना प्यार दिया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद मन तो कर रहेगी मैं आप सब के घर आके आप सब से मिलू पर 20,000 लोगों से मिल पाना बहुत जादा मुश्किल है लेकिन हम जरूर मिलेंगे कभी किसी लाइफ स्ट्रीम पे या फिर कभी कहीं हुआ कर दो